हेलो एब्रीबरन मैं आज फिर से हर्वेस्टिंग कर रही हूं कल रात जो है थोड़ी बारिश हुई बहुत ज्यादा तुनी हुई लेकिन थोड़ी धीमे धीमे से बारिश लगी हुई थी जबन सुबा उठे यहां पे पहले मैं आपको दिखा दिए हैं मूली लगी हुई है तो सुबहा बारिश लगी थी और फिर अभी चली वहा थोड़ी-थोड़ी सी हलकी-हलकी सी हवा चली है मूली आर्वेस्ट कर ली मैंने और थोड़ी सी यहां मेती भी है नीचे-नीचे टमाटर बड़े सारी लगे हैं इदर अभी पॉन्दे को उठाया मैंने इसमें बड़े सारी टमाटर लगे है एं नियर फ्यूचर यह भी पकने वाले हैं फिर इनको भी हम हर्वेस्ट करेंगे इदर भी है मेथी थोड़ी मेथी मेथी सब हैं इदर लगे वे और थोड़ी थोड़ी सर्सू भी है सर्सू का जो वो यह पॉदा है ना सामने वाला इसमें फूल जड़ गए हैं सारे और इसमें बीज लगना शुरूओ गे तो यहांपे आजाते हैं गर मेथी बेए बड़ी सबस्टर सुन्दर लगी हुई हैं एक दो दो बीज लगें दूर दूर ज्यादा सकसेस्फुल हुए हैं यह दिखो बीज में लेसन के साथ लेसन के साथ बिल्कुल गामुफ्लेज करके यह घास लगी है तो हर्वेस्टिंग का ये एक एडिशनल फायदा है कि आप अगर हफते में कादबार हर्वेस्टिंग करते हैं तो आप पौधों के बीच से अन्वांटेड वीड्स को हटा देते हो जिससे हमारे जो एक्चुली जो हमने प्लांट ग्रो किये हैं वो फिर अच्छे से ग्रो कर जेंगे ये को रख द falls teta ग को इसको रहते हैं फौह जेए हैं इहां ये स्प्रिंग अनियन था मुझे लग राता लैसून ये स्प्रिंग ऑनियन अल्ग धिको एक भी धिन प्युद्दिनन अवह निकरत्य वह फालों ते हैं अंडर से पैप जासा बना होता और ये लहसून के पत्ते फ्लावर बनने वाला है साजडों वाले पत्ते कर लेते हैं हार्वेस्क फूल देखने में सुन्दर लगता है वैसे तो अगर मैं यह फूल हटा दूं तो पत्ते मिलते रहेंगे और अगर फूल नहीं हटाऊं तो बीज मिलने के संभावना है हलांकि वो बीज बाद में उगेंगे नहीं उगेंगे उसका कोई भुरुसानी है ना तो आपको फूल देखने को अच्छे लगते हैं तो रहने दिया करें ऐसे इस तरह से अनियन के सीड बनने के लिए रहने दे सारsy आप यहांने तैंडी असका समय स्थाओ और ले मिथी ख है काफी सारी को सोंफ भी बहुत सारी और इस सौंफ में प्रॉब्लम कि एलगी इसंने सीड बनना शूरू हो गई flooring ओर यह हर चगह पर flooring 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 जब कि इतनी ज़्यादा तो इससे बनने वाले नहीं हैं क्या भला seeds के ज़रुदध पूरी हो जाए वस वैसे satisfaction हो सकती है देखने में कि हाँ हमने सौम भी grow कर ली तो ज्यादा बहतर तो यह रहता है कि आप कुब ह इसके लीव्स झाट करके यूज कर ले औरी यहां पर भी बन रहा है दिखो फ्लार बन रहा है इसको तौड़ दो आपके दो पते पती तो मिलते रहेंगे काफी सारे पत्ते आपको हर्वेस्ट करने के लिए लंबे हर्से तक मिलते रहेंगे यह सारी चीजें रखते हैं हम एक साइड में बारिश हुई है पर देखो जमीन बिल्कु सुखी है बिल्कुल दो चार दो चार मुन्दे ही बारिश की हुई है जमीन भी अच्छ से गीली नहीं हुई रख दिया हमने इधर इधर एक शलगम इसके बत्ते भी बता रह फिर नहीं हुई है और एक और है शलगम यह भी रख लेते हैं इसके कहली खाली होने लब पड़ा ग्रों बैग यहां पर मिठी का प्लाइग जिसमें जुगर की मिठी होती है ने इसमें वाइट कलर के फ्लार आजाते हैं कसूरी मिठी में तो यलो कलर के फ्लार आएंगे य अगे दिखते हैं इधर भी सौन बहुत सारी और थोड़ी सी ये मिथी थोड़ी क्या मतलब की एक शलगम है थोड़ी मेथी क्या बोलू मेथी तो एक ही प्लाइट फाइट ये की लग रहा है मुझे बाकी पर चुट चुटे हैं अभी एक शलगम है इधर और ये स्पिंग अन ये इन में भी फूल आने वाले हैं चोटा साफ लाट आनेवाला है सौन वह उम्हें इस गर्दन को कलम कर रही हूं अब लिदे पते पत्ते पुड़ीस के फूल ना पुड़ीस करें आपको चाहिए नहीं फूल ना सेड़ नीचे यह रधर उनको रखते हैं इधर येधर अब बढ़ते हैं आगे आज फाइनली मैं आपको कसूरी मेथी के फूल और मेथी के फूल इकट्थे दिखा रही हुए देखो कसूरी मेथी के फूल है येलो कलर के और लीव्ज भी आप देखो इसके ये हैं मेथी जो घर के मेथी दाने को हम ग्रोव करते हैं ये वो है ये है अ एसमिदों निखो法म है दोनलों में डिफेंज और मैने बताया था कि मिथी जो घर की में जो करते हैं वह तो अपर अपर उपर उप सीधा सीधा निकलते रहता और यह जमीन पे फैलता है कॉसुरी मिथी वैला जमीन पे फैलता रहे से कषुर्णी में परिखा द 요 यह तो 아गे नहीं जिपकर रहे सकान तो वहाँ जहां से निजे मीजे को हागी से अगेषैट करोगी उसका सिरकाड दोगे तो वहां से हो ने अब हर्वेस्ट करोगे उसके नीचे से और शूट साती रहती है तो ऐसा नहीं है कि मेथी ज्यादा अच्छा हर्वेस्ट नहीं देगी वह भी बढ़िया हर्वेस्ट करती है और इधर यह इसमें धनिये में भी फूल आने लग पड़े यह देखो तो अब जो आए चल्गम और मूली नजर आ रही है मूली में साब नहीं शलगम है यह यह जल्गम है और मूली नहीं यह भी शलगम है यह तो बहुत थिन अब लगने शुरू हो एंगे हैं और इदर लेट्यूस के लीवस के बड़े सारी लेट्यूस के लीवस हैं आप जितने मर्जी हां से अर्वेस्ट कर सकते हैं आपनी मतलब मैं लेकिन मैं थोड से हार्वेस्ट करने वाली हूं तीन प्लांट्स लगे हैं तीन चार प्लांट्स हैं जैसे जैसे हम हार्वेस्ट करते जाएंगे वैसे वैसे और लीव जाते जाएंगे कि यह देखो कितने बड़े-बड़े सुन्दर सुन्दर से पत्ते हैं इसके यहां थोड़ी सी सर्चों भी लगी हुई है थोड़ी मिथी लगी यह है मिथी में बटागी थी, आप काट दोगे न, यहां से आपने काटी, यह काटा होए पहले हिस्सा यहां से निया निकलाया नीचे से तो मेथी भी इसी तरह से हर्वेस्टिंग करती रहती है आगे से आगे आप जहां से कट करोगे वहां से उसके नीचे से निया शूट निकलना शुरू हो जाएगा एक और शलगम है इदर यह देखो आज शलगम की भार आई हुई है थोड़ी से इदर पालक भी लगी हुई है शाया में है तो सॉफ्ट सॉफ्ट से पत्ते हैं इसके शेड में बड़े अच्छे लगे हुए है आज कल हर प्लांट की उपर है सरदियों के पहुदे की उपर जैसे फूल आ रहे है फूल वड़ा जो होता है न प्लांट आप फूल हर्वेस्ट कर सकते हो आज कल थोड़ा सेफ है उसको हर्वेस्ट करके यूज करना लेकिन अगर जाद अगर्मी हो जाएगी तो बहुत सारे छोट छोटे कीट पतंगे न पूलों की साइड अट्रेक्ट होते हैं फिर आप अगर हर्वेस्ट करके उसको बनाना है तो आपको बड़े अच्छ से चेक करनी पड़ेगी पूरी हर्वेस्ट और इधर पैंगन लगे हैं मैंने का क्यों छोड़ना इनको भी हर्वेस्ट कर लेते हैं तो एक ये है इसके अतिरित एक इधर है ये दोना होगी ये रहा आज का हर्वेस्ट काफी सारे ग्रीन्स और थोड़ी से शलगम एक मूली भी है छोटी सी शलगम विभिन विभिन प्रकार के हैं कोई छोटे अकार काई बड़ा है तो मैं इस तरह के वीडियोज शौक या तॉर्ट पर बनाती रहती हूँ अगर आपको अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए शेयर भी कर दीजिए कमेंट करके ज़रूर बताईए लाइक करिए हैपी गार्णिंग टो आल अफ यू